हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और आप सबकी दुआओं से मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो भाई आज की मेरी वीडियो होने वाली है ट्रिपल वन फोर के लिए और आप सभी उसको जानते हैं। तो मैंने कल उसकी वीडियो देखी तो वीडियो में मुझे भाई एक बात जो है बहुत खटकी है कि उस बंदी ने बोला है कि मैंने किसी की भी बच्ची के लिए कभी कुछ नहीं बोला, मैं किसी की इज्जत ऐसे नहीं उतार सकती, ठीक है। और Sana imran के लिए भी बोला है कि मैंने उनकी बच्ची को कुछ नहीं बोला और किसी की भी बच्ची को उन्होंने ये भी बोला कि किसी की भी बच्ची के बारे में मैं ऐसा नहीं सोच सकती, ठीक है। तो मैं आप लोगों को यहाँ पे एक क्लिप दिखा रही हूँ, आप देख लो।
एक दूसरों का ये सब सुनने वाली कैसी औरत होगी? ये सुन सकती है तो तू तो मामा के साथ गई होगी कहीं, है ना? यानी तो मामा आया होगा तेरे पास, तो ये सब सुन के तू मज़ा भी लेके है और बहुत इज्जतदार समझती है। चल अभी तो तेरी लड़की को भी तू वही धंधे में उतारेगी। बोलती हूँ खुला, तू धंधे वाली है और करता है तो तू और तेरी बेटी को भी तो धंधे पे उतारेगा।
हाँ जी, तो आप सबने देख ली और ये उसी की है, उसी की वीडियो है, उसी के चैनल पे है, ठीक है। और वहीं से मैंने ये क्लिप ली है क्योंकि मेरा मकसद सिर्फ आप लोगों को ये दिखाना है कि ये औरत कितनी झूठी है और कितना झूठ बोलती है कि मैंने किसी मतलब नहीं बोला है ना, किसी की इज्जत नहीं उतारी, किसी की बच्ची के लिए गलत नहीं बोला। तो आप लोग इसमें खुद सुन सकते हैं कि ये औरत एक औरत को बोल रही है कि तू वैसी है और तू अपनी बेटी को भी वैसा ही बनाएगी। तो क्यों वो बेटी नहीं थी? जिस तरह से सना सिस्टर इमरान भाईजान की बेटी है उसी तरह से वो भी बेटी थी, ठीक है। और हाँ, एक और बात, तूने बोला कि मेरे यूट्यूब पे जाके देख लो, मैंने Sana imran के लिए बेटी के लिए कभी कुछ नहीं बोला। तूने नहीं बोला, लेकिन तू तूने जो ये चमचे रखे हुए हैं अपने दो चार यूट्यूबर, उनसे करवा रही है, उनसे बुलवा रही है। और एक यूट्यूबर ने तो बैठ के बोल भी दिया कि तूने जो मुझे रिकॉर्डिंग भेजी है वो दूसरी भी भेज दे, मैं डाल लूँगा, ठीक है। तो तू उनसे करवा रही है, तो तेरे चैनल पे कैसे मिलेगा वो सब कुछ, ठीक है। और रही इज्जत उतारने वाली बात कि नहीं मैं नहीं कर सकती, तो क्यों? saira sattani औरत नहीं थी? अभी कुछ दिन पहले तू बंगालन बंगा, बंगालन कर रही थी, वो औरत नहीं है, फिर ये बात कैसे बोल रही है? और इतनी आ, गंदी गालियाँ जितनी तू देती है इतना तो कोई यूट्यूब पे देता भी नहीं होगा। और आ, फिर खुद को मुसलमान कहती है, है ना, कन्वर्ट हुई हुई मुसलमान। और आ, एक और बात कि अगर किया है तो उस चीज़ को एक्सेप्ट करो कि भाई हाँ मैंने किया है, ठीक है। और रही बात, मैंने भी saira sattani के लिए बोला है, ऐसा नहीं है, क्योंकि अभी कुछ लोग आ जाएंगे जो इसके चमचे होंगे वो आ जाएंगे और मुझे बोलेंगे कि तुमने भी तो saira sattani के खिलाफ बोला है। मैंने भी बोला है, मैं मानती हूँ मैंने बोला है, और उसके लिए जब मुझे उसका एहसास हुआ उसके लिए मैंने माफ़ी तलाफ़ी भी मांग ली है उनसे, ठीक है। अब वो उनके ऊपर है माफ़ कर, करना नहीं करना, क्योंकि उनका दिल दुखा है।
ठीक है। और अभी भी मैंने माफ़ी मांग ली है, इसका ये मतलब नहीं है कि मैं saira sattani की साइड हूँ, इसका हरगिज़ ऐसा मतलब नहीं है। मैंने फिर भी ये बात बोली है कि जब जब मुझे उनके वीडियो में ऐसा कोई भी, ऐसी कोई भी बात लगेगी कि जिसके ऊपर मुझे बोलना चाहिए, मैं बोलूँगी। लेकिन जो उनकी पर्सनल लाइफ है, ठीक है, या जो उनकी पास्ट लाइफ है, मैं उसके बारे में कुछ नहीं बोलूँगी, ठीक है ना। ये चीज़ मैंने बोली हुई है, तो मैं तुम लोगों को पहले ही बता दूं ताकि जो भी आने कमेंट करें वो थोड़ा सोच समझ के करें, ठीक है। और हाँ, अब इसकी बात करते हैं। तो हमने तो एक्सेप्ट कर लिया, लेकिन तेरे अंदर वो भी नहीं है कि तू सॉरी बोल सके किसी को, ठीक है। तेरा जो ईगो है ना वो बहुत हर्ट होता है, तो तो किसी को सॉरी भी नहीं बोल सकती। सना सिस्टर और इमरान भाईजान ने तो सीधा सीधा बोला था कि भाई एक वीडियो बना के डाल दे सॉरी की, बात वहीं के वहीं ख़त्म हो जाएगी। लेकिन नहीं, तुझे तो खुंदक उतारनी होती है ना, खुंदक लेके रखती है। जिस तरह से टिकटॉक के टाइम से तूने saira sattani के लिए खुंदक लेके रखी हुई थी, है ना, कि उसकी इमेज डाउन करनी है, और वो तूने करवाई भी बुढ़े के साथ मिलके। तो वही है कि आ, खुंदक अपने दिल में रख लेती है, और वही तूने उन दोनों के लिए किया। तूने खुद से तो कुछ नहीं बोला, अपने आप से तो कुछ नहीं बोला, लेकिन दूसरों से करवा रही है और दूसरों से बुलवा रही है जो तूने रखे हुए हैं बोलने के लिए और बुलवाने के लिए। कुछ और लोग भी थे, लेकिन उनको शायद अकल आ गई या फिर उनको पता चल गया तेरी असलियत, इसीलिए अब वो बोल रहे हैं तेरे लिए, ठीक है। तो ये बात है। और ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इतना सा है कि तूने झूठ बोला कि मैं किसी की बेटी के लिए कभी ऐसा सोच ही नहीं सकती, या मैंने Sana imran की बेटी के लिए कुछ बोला ही नहीं। और सना सिस्टर से मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है भाई कि अगर आपके पास इसके खिलाफ कुछ भी proof है तो आप डालो। आप बोल रहे थे ना कि हमारे पास रिकॉर्डिंग है जिसमें इसने ये बोला है कि जिस तरह से saira sattani की इमेज डाउन की है उसी तरह से Sana imran की इमेज डाउन करनी है, तो आप वो सारी चीज़ें डालो। आप किसी के कहने पे मत आओ कि किसी ने बोला, किसी ने बोला कि दो दिन रुक जाओ, तो लोगों के कहने पे मत आओ, ठीक है। आप अपना देखो, अगर सच में ही कोई proof है तो आप दिखाओ, ताकि जो है वो पब्लिक ऐसे बेवकूफ़ ना बने, क्योंकि पब्लिक जो है वो पिछले पाँच छः महीने से घूमती आ रही है। कभी saira sattani के चक्कर में घूम रही है क्योंकि उन सब बातों का खुलासा अभी भी नहीं हुआ है, और अभी इन सब बातों को लेके घूम रही है क्योंकि ये बातें सामने तो आ गई हैं, लेकिन लोग अभी भी आपको ही बोल रहे हैं कि आ, बेटी का सहारा ले रहे हैं या फिर कुछ कर रहे हैं। बहुत सारे लोग ऐसे आ रहे हैं, बहुत सारे लोग ऐसे कमेंट्स कर रहे हैं, ठीक है, और कह रहे हैं कि आपकी बेटी को तो कुछ बोला भी नहीं। तो भाई उन लोगों को मैं बता दूं कि इसने इसने खुद से कुछ नहीं बोला है, लेकिन इसने एक दो बंदे और रखे हुए हैं जो कि बोलते हैं, ठीक है। क्या पता आप उन लोगों को फॉलो नहीं करते हैं तो इसीलिए आपको नहीं पता। तो सना सिस्टर को यही बोलूँगी, अगर कुछ भी है तो आप डालो, बिंदास डालो, ठीक है, ताकि पब्लिक को जो है वो सच्चाई सामने आए।
और ठीक है, मुझे इतना ही बोलना था। क्लिप आप लोगों ने देख ही ली कि ये लोगों की बच्चियों के लिए क्या बोलती है, और जिस बच्ची के लिए इसने ये बोला है ना, वो भी दस बारह साल की है, इससे ज़्यादा नहीं है, या फिर बारह चौदह साल की होगी, इससे ज़्यादा बड़ी वो भी नहीं है, ठीक है। तो वो भी बच्ची है, सना सिस्टर की भी बच्ची है, और भी बच्चे हैं, ठीक है। saira sattani के बच्चों के लिए इसने अभी अभी जिनको बैठ के ये बोल रही है कि मेरी स्टेप मॉम है और मेरे भाई हैं, तो उन भाई को, उन भाइयों को इन्होंने क्या क्या बोला है और अपनी स्टेप मॉम को क्या क्या बोला है, ठीक है। तो और जिस मुंह से उनको भाइयों को गालियां दी और इतना गंदा गंदा बोला है, दल्ला बोला है, दलाल बोला है, और भी बहुत सारी गंदी गालियां दी हैं, तो आज उनको ये बैठ के भाई बोल रही है। तो इस चीज़ से आप लोग समझ सकते हो कि इसका लेवल कहाँ तक है, ठीक है। और अभी तो बहुत धमाके होने वाले हैं, चलो देखते हैं, कोई बात नहीं, हम भी यहीं बैठे हैं, आप भी यहीं बैठे हैं। और वीडियो देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।